आप चांदी का चम्मच लेके पैदा हुए हैं और मैं स्टील का चम्मच लेके पैदा हुआ।
चांदी के चम्मच कीमती तो होता है लेकिन मज़बूत नहीं होता है। और स्टील के चम्मच सस्ता होता है लेकिन मज़बूत होता है।
हम्म
दे दूँगा गिरफ्तारी तेजस्वी यादव जी, लेकिन 2025 में आपको मुख्यमंत्री जो बनने का सपना पाल के रखे है ना, नहीं बनने दूँगा, वादा करता हूँ।
इनको चाहिए पोस्ट।
हाँ।
काम वाम कुछ नहीं करना है।
हाँ।
इनको चाहिए जो ये चांदी के चम्मच से खाएँ वो खाते रहें।
तेजस्वी जी को विरासत में सियासत मिला है इसलिए ये उल जलूल कर रहे हैं मीडिया के ऊपर केस कर रहे हैं।
हाँ।
हैं कि मनीष भैया पे एफआईआर बिल्कुल नहीं होना चाहिए।
हाँ।
अब वो अपराध किए क्या है? सच्चाई दिखाना अगर अपराध है तो यह अपराध हर बिहारवासी करना स्वीकार करेगा।
हाँ।
एक माचिस का तिल्ली पूरा जंगल को जला के खाक कर देता है।
हाँ। हाँ।
तो एक मनीष कश्यप अगर सच का साथ है और सच के वजह से लोग उनके साथ हैं तो ये इनका साम्राज्य खत्म कर सकते हैं।
निगेटिव जाएगा।
एकदम जाएगा।
कैसे जाएगा?
तेजस्वी जी के पास निगेटिव इसलिए जाएगा, सारे लोगों में आक्रोश ये होगा क्योंकि यहाँ के युवा उनको बहुत पसंद करते हैं।
हाँ। मन
हमारे बिहार का स्वाभिमान, अभिमान आप जो कह लीजिए, सब कुछ है।
हाँ। हाँ।
बिहारियों की आवाज़ उठाना, स्टूडेंट का आवाज़ उठाना, विकास के लिए आवाज़ उठाना, मनीष कश्यप ने बहुत दिन से किया है, संघर्ष करके आगे आए हैं और एक मध्यम परिवार के लड़का होकर के इस चीज़ में घुसे हैं।
हाँ। हाँ।
कितना अरब का घोटाला किया है मनीष कश्यप जो उसके पास इतना पैसा हो गया है। मनीष कश्यप का औकात क्या है कि वो सबको पैसा देगा? एक फौज कितना कमाता है तो सबको पता है। सीना पर गोली खाने के लिए तैयार रहता है तो गिना चुना रुपया उसके अकाउंट में जाता है। हाँ अगर कोई नेता होता मनीष कश्यप के पिताजी तो मानते कि अरबों खरबों का घोटाला करके बैठा है उसमें से दस बीस करोड़ बांट रहा है मनीष कश्यप।
तेजस्वी यादव को भी हम एक बात संकेत देना चाहते हैं कि धर्म से मत लड़िए, नहीं तो धर्म से लड़ेंगे तो आपका नाश होना तय है।
हाँ। हाँ। हाँ।
जब कौरव का सब पूरा सम, मतलब जो उसका विरासत था सब नाश हो गया तो आपका बिहार राज कौन सा बड़ा है?
हाँ सब हाँ। हम्म।
परिवारवाद और जिसका आप राजनीति खेल रहे हैं भैया उसका नाश होना तय है, दम बिल्कुल नाश होना तय है।
अरे साहब अभी भी पूछ ही रहे हैं।
वही तो मैं पूछ रहा हूँ आपसे तेजस्वी गलत काम कर रहे हैं।
रोड पर रोड पर इतना बेरोजगार नज़र आ रहा है।
कहाँ बेरोजगार है? सरकार कहती है बेरोजगार नहीं है बिहार में।
हाँ वो तो सही है कहती है।
सही है कहती है तो फिर क्या दिक्कत है आपको?
फिर फिर ये ट्रेन जो चल रहा है उसमें कस कस के एलियंस आ रहा है कहा तमिलनाडु से दिल्ली से हरियाणा से पंजाब से।
हाँ। हाँ।
कौन आ रहा है?
जब से मनीष कश्यप ने तेजस्वी को ललकारा है कि अगर मेरी गिरफ्तारी होती है तो 180 दिन में आपकी सरकार गिरा देंगे, तब से कहीं ना कहीं राजनीति गलियारों में हलचल मची हुई है। देखिए, इसी मुद्दा को लेकर हम अभी पटना के सड़क पे आए हैं और पटना के लोग अभी मेरे साथ हैं। इन्हीं से जानते हैं क्या मनीष कश्यप इतने बड़े आदमी हो गए हैं कि सच में वो लालू की सरकार गिरा देंगे, तेजस्वी की सरकार गिरा देंगे। क्या कहना चाहते हैं आप, मनीष कश्यप सच में गिरा देंगे?
सरकार इनका है, तेजस्वी जी का।
किनका? उन्हीं का है ना, तो उप मुख्यमंत्री हाँ।
बताते हैं कैसे नहीं है। ये सरकार चल रहा है दो आ, कैसे कहते हो जब दिव्यांग को आप देते हैं ना एक गाड़ी और व्हील चेयर और ये वैसाखी, ये सरकार वही है।
हाँ हाँ। व्हील चेयर देते हैं। हाँ हाँ।
जी तो मैं चाहता हूँ ना कि बस ये बता दें कि परफेक्टली इनका सिंगल पार्टी का किसका सरकार है।
हाँ।
जदयू वाले आरजेडी को बोलते हैं आरजेडी वाले जदयू को बोलते हैं लेकिन जुड़ना ज़रूरी है क्योंकि पोस्ट सबको चाहिए और साथ में नहीं रहेंगे तो दिक्कत होगा।
हाँ। हम्म,
तो इसलिए इनकी सरकार तो पहली बात है नहीं परफेक्टली।
हाँ हाँ।
अगर दम है तो परफेक्टली सरकार लाए तब बात करें। तो ये गिरने वाली ही सरकार है कभी भी गिर सकती है बिल्कुल गिर सकती है गारंटी है।
हम्म, हाँ। गिर सकती है। हाँ हाँ।
आज वो उठ करके फिर इधर चले जाए।
अच्छा गिरफ्तारी की मांग उठ रही है। ऐसा कहा जा रहा है कि मनीष कश्यप को गिरफ़्तार करेंगे। आप लोग क्या सोचते हैं इस पे?
अगर एफआईआर उस तरह का लगाया गया है तो मान लीजिए चलिए मान लीजिए गिरफ्तारी हो भी जाती है इसका रिज़ल्ट उनका निगेटिव जाएगा भाई एकदम जाएगा।
हम्म हाँ। निगेटिव जाएगा? कैसे जाएगा?
तेजस्वी जी के पास निगेटिव इसलिए जाएगा सारे लोगों में आक्रोश ये होगा क्योंकि यहाँ के युवा उनको बहुत पसंद करते हैं।
हाँ। मनीष कश्यप को।
हमारे बिहार का स्वाभिमान अभिमान आप जो कह लीजिए सब कुछ है।
हाँ। हाँ।
बिहारियों की आवाज़ उठाना स्टूडेंट का आवाज़ उठाना विकास के लिए आवाज़ उठाना मनीष कश्यप ने बहुत दिन से किया है संघर्ष करके आगे आए हैं और एक मध्यम परिवार के लड़का होकर के इस चीज़ में घुसे हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो हम लोग उनका सपोर्ट बहुत दिन से देख रहे हैं और संघर्ष भी देख रहे हैं।
हाँ।
ये हम लोग के सामने का चीज़ है ठीक है?
हाँ। हाँ।
हम लोगों ने तेजस्वी यादव को रोड पर संघर्ष करते हुए नहीं देखा है उनको एसी में ही देखा है और उनके परिवार में जितने भी लोग हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो इसीलिए हम चाहते हैं कि मनीष कश्यप पे अगर एफआईआर हुआ भी है तो बेलेबल ही होगा बेल मिलेगा ही आज नहीं तो कल रोड पे आना ही है लेकिन इम्पैक्ट बहुत खराब होगा।
हाँ। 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 देखिए अभी मेरे साथ एक चाचा है। स्टील के चम्मच और चांदी के चम्मच में क्या फ़र्क है?
चांदी के चम्मच कीमती तो होता है लेकिन मज़बूत नहीं होता है। और स्टील के चम्मच सस्ता होता है लेकिन मज़बूत होता है।
हम्म। मज़बूत होता है।
हाँ।
मनीष कश्यप ने कहा था कि तेजस्वी जी आप चांदी के चम्मच लेके पैदा हुए हैं हम स्टील के चम्मच लेके पैदा पैदा हुए हैं। इसका क्या मतलब है?
मतलब है कि तेजस्वी जी को विरासत में सियासत मिला है।
विरासत में मिला।
विरासत में सियासत मिला है इसलिए ये उल जलूल कर रहे हैं मीडिया के ऊपर केस कर रहे हैं।
हाँ। हाँ। हाँ उलूल जुलूल कर रहे हैं।
और क्या हुआ? और क्या हुआ ये?
हाँ मनी इसका मतलब
और मनीष कश्यप दर दर का ठोकर खाकर लोगों को सच्चाई दिखाकर लोगों का चहेता बना है।
हाँ। कि आखिर क्या वजह है कि जो मजदूर गरीब का आवाज़ उठा रहे हैं उन पे केस हो रहा है क्या वजह है?
केस कर रहे हैं तो मनीष कश्यप भी बोले हैं कि हमको अरेस्ट करें 180 दिन में सरकार गिरा देंगे तो किन्हीं को मज़ाक लग सकता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
लेकिन लोग पीछे भी देखें एक जयप्रकाश नारायण केंद्र के सरकार को हिलाकर रख दिए एक धनानंद एक चाणक्य धनानंद के साम्राज्य को नष्ट कर दिए एक माचिस का तिल्ली पूरा जंगल को जला के खाक कर देता है।
हाँ। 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 हाँ।
तो एक मनीष कश्यप अगर सच का साथ है और सच के वजह से लोग उनके साथ हैं तो ये इनका साम्राज्य खत्म कर सकते हैं।
हम्म। हाँ।
क्या बात है। देखिए अभी एक और युवा है, आखिर क्या वजह है कि जो पत्रकार, जितने भी पत्रकार, चार पत्रकार पे केस हुआ है, जो मजदूर की आवाज उठा रहे हैं, गरीब का आवाज उठा रहे हैं, उन पे केस हो रहा है?
देखिए भैया, सबसे बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण की बात क्या है ना कि पत्रकारों के ऊपर जो है ना केस होना, हमारा देश में लोकतंत्र का चौथा खंभा को संविधान स्वतंत्र रखा है, ठीक है।
हम्म। हाँ हाँ।
जब हमारा देश का चौथा खंभा ही अगर कहा जाता है डगमगा जाए तो कार्यपालिका तो स्वाभाविक सी बात है कि न्यायपालिका पे भी हावी हो सकती है, ठीक है।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
हम बिल्कुल इस चीज को मतलब विरोध करते हैं कि मनीष भैया पे एफआईआर बिल्कुल नहीं होना चाहिए।
हाँ।
अब वो अपराध किए क्या है, सच्चाई दिखाना अगर अपराध है तो ये अपराध हर बिहारवासी करना स्वीकार करेगा, चाहे हम हो चाहे आप हो, ठीक है।
हाँ। हाँ। हाँ।
पत्रकार का धर्म होता है कि एक सच्ची न्यूज को आम जन तक पहुंचाए।
हाँ।
अगर इस चीज को अगर धर्म विमुख होकर अपना काम कीजिएगा तो आप पत्रकारिता नहीं चटकारिता कर रहे हैं।
हाँ।
मनीष भैया कभी चटकारिता किसी का नहीं किए, वो हमेशा पत्रकारिता किए हैं, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ।
पत्रकारिता का विरोध करना अगर लगता है कि सरकार को हम उनको झुका देंगे, it is not possible possible for our Bihar.
हाँ। हाँ हाँ।
बस इस बात को कहकर अपने बात को हम विराम देते हैं।
देखिए ऐसा कहा जा रहा है, अभी सोशल मीडिया पे एक, बोला जा रहा है, ट्विटर पे बोला जा रहा है कि मनीष कश्यप जो है कहीं ना कहीं जितने भी हिंदू संगठन है वो कहीं ना कहीं उनको उनको पैसा देते हैं। आप लोग भी हिंदू संगठन से, क्या लगता है सच में आप लोगों की फंडिंग वंडिंग आती है क्या कश्यप से?
ऐसा कुछ नहीं है, हम लोग के संघर्ष के साथ ही रहे हैं वो, और हम लोग को बहुत गर्व है उन पर कि बिहार की आवाज़ के लिए वो हर जगह पहुंचते हैं, बिहार के बाहर भी उस चीज़ों को रखते आए हैं, और ये पुराने टाइम से चलता आ रहा है।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
सब चीज़ का प्रमाण आपको फेसबुक पर दिख जाएगा।
कितना अरब का घोटाला किया है मनीष कश्यप जो उसके पास इतना पैसा हो गया है। मनीष कश्यप का औकात क्या है कि वो सबको पैसा देगा? एक फौज कितना कमाता है तो सबको पता है। सीना पर गोली खाने के लिए तैयार रहता है तो गिना चुना रुपया उसके अकाउंट में जाता है।
हम्म।
हाँ, अगर कोई नेता होता मनीष कश्यप के पिताजी तो मानते कि अरबों खरबों का घोटाला करके बैठल है, उसमें से दस बीस करोड़ बांट रहा है मनीष कश्यप।
हाँ। हाँ।
लेकिन ये तो संभव ही नहीं है कि वो किसी को पैसा दे सकता है, और ये भी संभव नहीं है कि हम लोग किसी को पैसा दे सकते हैं।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ।
हम लोग तो खुद ही बेरोजगार हैं, किसान के बेटा हैं, हमरो पिताजी नेता नहीं है कि लूट के रख ले हैं।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। आ, मनीष कश्यप के लिए इतना प्यार क्यों है आपका?
हर उस शख्स के लिए हम हमारे अंदर प्यार रहेगा जो सच के साथ रहेगा।
हम्म।
मनीष कश्यप हो, अगर ये ते, तेजस्वी जी भी अगर सही काम करने लगे, सच पर रहे, उनके लिए भी वही प्यार होगा।
हम्म। तेजस्वी। हाँ। हाँ, तेजस्वी जी सही सही काम नहीं करते हैं क्या?
अरे साहब अभी भी पूछ ही रहे हैं।
वही तो मैं पूछ रहा हूँ आपसे, तेजस्वी गलत काम कर रहे हैं।
रोड पर रोड पर इतना बेरोजगार नजर आ रहा है।
कहाँ बेरोजगार है? सरकार कहती है बेरोजगार नहीं है बिहार में।
हाँ, वो तो सही कहती है।
सही है करती है तो फिर क्या दिक्कत है आपको?
फिर फिर ये ट्रेन जो चल रहा है उसमें कस कस के एलियंस आ रहा है, कहा तमिलनाडु से, दिल्ली से, हरियाणा से, पंजाब से, कौन आ रहा है?
हाँ। हाँ। वो तो तेजस्वी बताएँगे ना, तेजस्वी जी बताएँगे ना।
हाँ हाँ तो उन्हीं से जाकर पूछिए ना कि कौन आ रहा है, एलियंस आ रहा है बैठ बैठ के कि बिहारी बिहारी मजदूर ही आ रहा है।
मीडिया पूछने पे तो मीडिया पे केस कर दे रहे हैं। हाँ, पूछने पे मीडिया पे केस कर दे रहे हैं।
साहब जिल्लत के जिंदगी से इज्जत का मौत भला होता है,
तो हम ही लोग से पूछिए, हम लोग केस नहीं करेंगे।
हाँ।
समझे?
हाँ।
अगर सच पूछकर ही आपको जेल जाना है तो जाइए।
हाँ। हाँ।
अगर सच पूछकर जेल जाइएगा तो पूरा बिहार वासी आपको साथ देगा।
हाँ। हाँ।
जैसे आज मनीष कश्यप के साथ खड़ा है।
पूरा बिहार खड़ा है।
हाँ हाँ तो।
हम्म।
और।